धर्म योधा गरोड सच सारे संसार की संदर्ता जैसे आज मेरी पुत्री में समा गई हूँ बस अब तुम्हें किसी की बुरी दृष्टी ना लग जाए महारानी सखी पारात आगे सखी जिनके भाग्य में साक्षात संदर्ता की ये देवी है वो मेरे दामाद स्वयम कैसे दिखते हैं मैं भी तो देखूं सरा मैं आपकी ही परतिक्षा कर रहा था देव रिशी आपने तो कहा था कि शिव जी बड़े दिव्य और अनोखे हैं क्या इन सभी दिव्य रिशी में से कोई एक है वो ये तो सभ रिशी है महारानी शिव तो इन से भी अधिक दिव्य है क्या वो है शिव जी नहीं नहीं महारानी ये तो संसार के संचालक प्रभू शिरी नारायन है मेरे प्रभू नारायन नारायन ये भगवान कौन है ये सब ये तो शिव के गण है महारानी भूत परे पिशाच निशाचर अगोरी पशु और ये सब शिव को बहुती अधिक प्रिय है इसलिए तो स्वेंबू शिव भूतनात पशुपती कहलाते हैं इसलिए पश्वारा ये सब हाँ प्रिय को कि अिव ये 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 सब ये इस को बड़ है और मेर्या ये सब ये अगारायन नारायन, नारायन, अब की बार आपने सही पैचाना है मारानी, यही है देवों के देव महादेव, यही है शिव, आपके दामाद, महारानी, पहादेव, आपके दामाद, यही है शिव, यही है शिव, आपके दामाद, पहादेव को देखकर महरानी मैना मुर्चित हो गई साथ ही ये बारात भी रुख गई है हे प्रभू अब क्या होगा नई मैं ऐसा होने नहीं दे सकती पारवती तुम और शिप जी एक दुसरे से बिलकुल अलग हो उनका रहन सेहन जीने का ढग उनका स्वभाव से कुछ तुम से बिन्न है उत्री मैंने माहरानी के मन में सैंशया तो उत्पन कर दिया किन्तु कहीं ये शंका इस विवा में विग्म का कारण ना बन जाए विवा के बाद ऐसे संसुराल में हरे लिए नहें पाना संभव कैसे हो पाएगा ऐसे विप्ति के साथ तुम कैसे सुखी रह पाओगी पुत्री नहीं नहीं मैंने जो देखा है मैं उसे नहीं बुला सकती मैं ये विवा नहीं होने दे सकती माँ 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 मैं आपकी चिंता समझती हो पर मेरी ले शिव और उनका हर रूप सच्चा है सुंदर है वो बहुत पवित्र है माँ बहुत दूर है दिखावे से अब जानते हैं आईश्वारे और वैभा उनके दास है पर फिर भी साधारन जीवन जीते हैं वो अपनी सारी इच्छाइट त्याग चुके हैं अपनी इंद्रियों पर विजय प्राप्त कर चुके हैं उनकी जीवन संगिनी बनकर जीवन के पत पर उनके साथ चलना मेरे लिए सव भाग्य की बात होगी माँ यह तुम क्या कह रही हो पारवती मेरे बात को समझ क्यों नहीं रही हो आप ही समझाए ना इसे यदि ना समझे ना तो कुछ भी करके किसी भी तरीकी से इस विवा को रोप दीजिए पर मैं शिर से प्रेम करती हूं मा एक बार मेरी मन की भावना को समझने का प्रयास कीजिये मा एक बार सिर्फ एक बार उन्हें उन्हें मेरी आखों से देखिये और उसके बार भी अदि आपको लगा कि उनका साथ मेरे लिए उचित नहीं है तो आप जो कहीं ली मज़े स्विकार होगा हे महादेव मेरी माँ आपके इस वरूप के दर्शन करने में असमर्द है इसलिए मेरी विनिती स्विकार कीजी आखों को हर्शित करने वाला मन को सुख देने वाला कामीश्वर रूपधारन कीजी प्रभू अब कौन सी नई करवट ले रहा है संसार का भाग्या महादेव ने अपना तामेश्वर रूपधारन कर सबको चाहित कर दिया था बहुत ही भव्वी तेज अलोकिक्षिव महादेर के उस अति मनमोह अति दर्शनिय मुख देखने के बाद उनका स्वागत हुआ महाराज हिंवन्त और महारानी मैना इन दोनों ने उनके चरन पकारे महाराज हिंवन्त पकारे वरवधू एक दूसरे को वरमाला पहनाई महाराज हिंवन्त पकारे मैं हर पल इस ही शन की प्रतिक्षा में प्याकुल रहती थी प्रभू मैं भी बड़ी अतूरता से इस शन की प्रतिक्षा कर रहा था प्रिये आप ही मेरी शक्ती है आपके बिनावया पूर्ण था देवी पार्वती और महादेव ने अगनी के सामने फेरे लिए और एक दूसरे को जैमाला पहनाई इस प्रकार उनका विवाह संपन्न हुआ और दसो दिशाओं में प्रसन्नता जा गए झाल प्रकार विवाह संपन्न हुआ जाए सबस्क्राइब पर अधियुद दुछ थाए थैर दो उतने जर्ड तार इंद रहता मेरी मा की इच्छाओं का मान रख कर आपने मेरी भी इच्छाओं का मान रखा इसके लिए आपका धन्यवाद स्वामी इसमें धन्यवाद कैसा परी है यह तो मेरा कर्तव्वे है और अस तरह देवी पारवती और महादेव ने एक दूसरे का सम्मान रख कर संसार के समक्ष एक आदर्श जीवन साती होने का प्रमान रखा फेरे संपन्न हुए अब आप दोनों अपना स्थान करहन कीजिए बैचे कन्यादान के लिए वधू के माता पिता आगे आए स कया थे कछ दोनों पिता आए मौन करत पित एक आए है कर दोन हुए है ला ला ले ले ला कि यह किस चिंतन में आगय है महराज और महराणी मैना और महराज हिमवत पुना ही चक रहे थे प्रभू किन्तु महादेव से अधिक संपन्तों तीनों लोकों में कोई नहीं है तीनों लोकों के स्वामी वो स्वयम ही तो है और अब तो यह बात वो दोनों भी जानते थे फिर किस कारण चिंतित थे वो प्रभू यह सब महारिशी नारत की करनी का परिणाम था मूशक जी पर प्रभू वैसे तो महादेव और देवी पार्वती के विवा में अर्चन उत्पन हो गई पर अंत्वी शंका के कारण महाराज हिमवन और महारानी मैना ने विवा रोप गया तो यह क्या हो गया मुझसे एक अनर्थ रोकने की चाह में मैंने एक नई अर्चन को हुत्पन कर दिया हुए माले पर वयत की रक्षा करने हे तू महाराज तथा महारानी के मन में महादेव के लिए शंका तो उत्पन कर दी महारेशी नारत ने पर उन्होंने यह सोचा ही नहीं कि शंक उत्पन तो शीक्र हो जाती हैक किन्तू उस शंक असे होने में रधय को बहुत समय लग चाता है कि अब तारका सूर रिश्यों से अपनी पूझा करा करा चे दिन प्रति दिन और भी ज्यादा शक्तिशाली होता जारा है यदि इस विवा में और विलम हुआ तो तारकासूर खुद को इतना शक्तिशाली बना लेगा कि उसे रोकना संबब हो जाएगा जाएगाँ